चाचा अभय पर डिप्टी सीएम भतीजे का पलटवार। दुष्यंत बोले 11 महीनों में 10 विधायक जिताकर लाए, पार्टी को बढ़ाया जाता है, सुकड़ाया नहीं। आप देख रहे हैं H B N twenty four news. Haryana के डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने रोहतक के जिला विकास भवन स्थित सभागार में जिला लोक संपर्क एवं परिवेदना समिति बैठक ली। इस दौरान डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने चाचा अभय चौटाला के जेजेपी की हरियाणा में जमीन खिसक रही है, इसलिए वे राजस्थान में चुनाव लड़ने जा रहे हैं। इस बयान पर कहा कि अभय से पूछे कि 2003 और 2008 में इनेलो राजस्थान से चुनाव क्यों लड़ी, जमीन किसकी नहीं है। डॉक्टर अजय सिंह चौटाला की मेहनत थी कि 2003 में छह विधायक जीते, उनमें अभय चौटाला में भी यह हिम्मत नहीं है कि वह विधायक जिताकर लाएं या खड़ा करें। हम हिम्मत तो रखते हैं, राजनीति में पार्टी को बढ़ाया जाता है, सुकड़ाया नहीं। जिस तरह 11 महीनों में 10 विधायक जिताकर लाए और आज पांच प्रदेशों में संगठन खड़ा किया, यह क्षमता है और नए साथियों का जुड़ाव। 20 विधायक वाली पार्टी के पास एक विधायक। उन्होंने कहा कि अभय चौटाला की तरह नहीं कि 20 विधायक से एक विधायक पर आ गए। जो पार्टी पहले पांच प्रदेशों में चुनाव लड़ती थी, वह पिछले 10 सालों में हरियाणा को छोड़कर कहीं चुनाव लड़ी ही नहीं। राजस्थान में चुनाव के लिए 25 से 30 सीटें तय की गई हैं, जिन पर चुनाव की तैयारी की जा रही है। इसकी चर्चा एनडीए में भी की जाएगी। आगे कोई पॉजिटिव निर्णय होगा तो मिलकर लड़ेंगे, नहीं तो हम अपने बलबूते पर चुनाव में उतरेंगे। वीरेंद्र सिंह का होगा फेलियर। पूर्व केंद्रीय मंत्री चौधरी वीरेंद्र सिंह की रैली और मजदूरों और किसानों को हक न मिलने के बयान पर भी दुष्यंत ने पलटवार किया। दुष्यंत चौटाला ने कहा कि वे देश के दो विभागों के मंत्री रहे हैं। अगर वे कहते हैं कि किसान व मजदूर कमजोर है तो मानता हूं कि उनका फेलियर जरूर रहा होगा, हमारा नहीं। डीजल की बजाय पीएनजी सीएनजी जनरेटर लगाने पर पाँच लाख सब्सिडी। दुष्यंत चौटाला ने एक अक्टूबर से उद्योगों में डीजल जनरेटर की बंद करने के एनजीटी के आदेश पर कहा कि सरकार ने पाँच लाख तक की सब्सिडी दी है, जिससे वे पीएनजी सीएनजी बेस्ड जनरेटर ले सकते हैं। वहीं कहा कि विद्यार्थियों को पायलट बनने का भी कुशल लोन सरकार द्वारा दिलाया जाएगा। कारोर के नवनिर्मित स्कूल का किया उद्घाटन। डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला रोहतक दौरे के दौरान पहले गांव कारोर पहुंचे, जहां गांव के राज्य की वरिष्ठ माध्यमिक स्कूल के नवनिर्मित भवन का उद्घाटन किया, साथ ही लोगों को भी संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने सरकार की उपलब्धियां बताईं। इससे पहले डिप्टी सीएम के आने से पहले मजदूरों ने जिला विकास भवन के बाहर प्रदर्शन किया। इस दौरान मजदूर संगठनों की पुलिस से बहस भी हो गई। मजदूर आगे बढ़ रहे थे और पुलिस उन्हें रोक रही थी। उनकी मांग है कि मजदूरों की मांग है कि उन्हें उचित काम समय पर दिया जाए और मजदूरी समय पर व उचित मिले। बैठक के एजेंडे में बारह शिकायतों को शामिल किया गया, जिनकी सुनवाई की गई। इनमें से पांच शिकायतें पुरानी थीं, चार मामलों में रिपोर्ट मंगवाई गई है।
नई सात शिकायतों में एक को पेंडिंग रखा गया है, वहीं छह का निपटारा किया गया है। ओमैक्स सिटी सरकार को देय लंबित राशि का निर्धारित अवधि में करे भुगतान। दुष्यंत चौटाला। दुष्यंत चौटाला ने ओमैक्स सिटी निवासी यशवीर आदि की शिकायत की सुनवाई करते हुए ओमैक्स सिटी में प्रत्येक फ्लोर पर बिजली कनेक्शन की राशि निर्धारित करने के लिए नगर निगम आयुक्त की अध्यक्षता में समिति गठित कर अगली बैठक में रिपोर्ट प्रस्तुत करने को कहा। उन्होंने शिकायतकर्ता को बिजली कनेक्शन के लिए पच्चीस हजार रुपए की सिक्योरिटी राशि जमा करवाने को भी कहा। साथ ही ओमैक्स सिटी को निर्देश दिए कि वह सरकार को देय लंबित राशि का निर्धारित अवधि में भुगतान करे। अस्थल बोहर में एक माह में पेयजल सप्लाई दुरुस्त करने के निर्देश। गांव अस्थल बोहर निवासी विजेंद्र सिंह की शिकायत की सुनवाई करते हुए अधिकारियों को गांव में एक माह में पेयजल सप्लाई दुरुस्त करने के निर्देश दिए। कहा कि अस्थल बोहर कॉलोनी में अमृत दो योजना के तहत प्राथमिकता के आधार पर सिविल लाइन प्रस्तावित की जाए। केंद्र सरकार द्वारा अमृत दो योजना के तहत छत्तीस हजार करोड़ रुपए की राशि प्रदान की गई है। सर छोटूराम नगर निवासी संदीप कुमार की शिकायत की सुनवाई के दौरान उत्तर हरियाणा बिजली वितरण निगम के अधिकारियों को निर्देश दिए कि वे सुखपुरा चौक पावर हाउस के पास मुख्य सड़क पर डाले गए सभी बिजली खंभों को जनहित में उठवाना सुनिश्चित करें।